Honey Singh, Honey Singh, Honey Singh. Honey पाजी की लाइफ बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग रही है। अगर उनके ऊपर फिल्म बनेगी दोस्तों तो आप लोगों को बताना चाहता हूं कि पहले ही दिन आराम से ये फिल्म 100 करोड़ कमा लेगी, क्योंकि हनी पाजी का क्रेज इतना ज्यादा है। एक ऐसा सिंगर या फिर कह सकते हैं एक ऐसा बिहाइंड द कैमरा रहने वाला आर्टिस्ट जो कि धीरे-धीरे करके कैमरे के आगे आता है, पंजाब से सीधा उठ के बॉलीवुड में छा जाता है और फिर उसके बाद इंटरनेशनल लेवल पे अपना अलग जलवा बिखेरता है। हनी पाजी के गानों को बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा था, लेकिन कुछ अनयूजुअल थिंग होगी उनके साथ। उनकी लाइफ में रिहैबिलिटेशन, डार्क चर्च, ये सारी बहुत बहुत सारी चीजें हो गई थी, dark Christian something like that, बहुत सारी चीजें हुई थी और उनका पतन हो गया था। लेकिन अब हनी पाजी इज बैक और इस बार उन्होंने जो स्टोरी रची है भैया मजा आ गया है। जल्द आपको हनी पाजी का नया सॉन्ग kalaastar नजर आएगा और ये देसी कलाकार का सेकंड वर्जन होगा। जी हाँ, आपको याद है 9 साल पहले यार तेरा सुपरस्टार देसी कलाकार ये वाला जो सॉन्ग आया था, इसी की जो स्टोरी है वो आगे कंटिन्यू होगी kalaastar में। आप लोगों को बताना चाहता हूं कि हनी पाजी ने आज के दिन एक टीजर निकाला है जिसे देखकर इतनी ज्यादा एक्साइटमेंट हो गई है, जहां पे हनी पाजी वहीं अपने जो वो चेक स्टार में जिसमें वो जेल में भर्ती होते हैं, जेल उनको गिरफ्तार करके लेके जाते हैं, जिसमें वो होते हैं कि drop my shades and I will do this forever बोलते हैं और फिर उसके बाद कहानी खत्म हो जाती है। उसके बाद अब नई कहानी शुरू हो जाएगी दोस्तों और यहां पर sonakshi सिन्हा की एक बार फिर से एंट्री होगी, गुलशन ग्रोवर साहब की फिर से एंट्री होगी और हमारे हनी पाजी का स्वैग नजर आएगा। हनी पाजी, ये तो हम सबको पता है दोस्तों, उनके गाने एक से एक शानदार होते थे, उनके गानों में एक रिदम होती थी, पार्टी शादी हर जगह पे सिर्फ और सिर्फ हनी सिंह हनी सिंह हनी सिंह चलता था और लोगों ने उनके स्टाइल को कॉपी करना शुरू कर दिया था। He was the cult at that time. जिस तरीके से वो हेयर स्टाइल बनाते थे, जिस तरीके से वो कपड़े पहनते थे, लोग उन्हें बहुत ज्यादा पसंद करते थे। अब हनी पाजी इज बैक अगेन और इस बार वो एक अलग अवतार में नजर आ रहे हैं। ये जो टीजर निकला है इसने बहुत ही कम समय में दोस्तों एक बहुत अच्छा कह सकते हैं कि you know response दिखाया है। आपको बता दूं तो मैं इसके टीजर ने मात्र जस्ट सेकंड, kalaastar के जो टीजर है दोस्तों, जो 1 मिनट 14 सेकंड का है, इसने 1 घंटे के अंदर अंदर 4 लाख से ऊपर व्यूज कलेक्ट कर लिए हैं। इट मींस कुछ तो बवाल होने वाला है। तो हनी पाजी is back, people are excited. 10,000 से ज्यादा लोगों ने कमेंट कर दिया है। इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, right? So Honey Paaji is back and Honey Paaji का ये गाना कब रिलीज होगा ये तो उन्होंने नहीं बताया, बस कमिंग सून लिखा है kalaastar में। अब देखते हैं कि क्या होता है। लिरिक्स की बात करें तो Rony Ajnali, अजनानी और Gill Machhrai, मच, मचराय ने ये लिरिक्स लिखे हैं। म्यूजिक जो है Bass Yogi ने दिया है। So yo yo Honey Singh is back with a bang kalaastar में। चलता हूं, आप कितने एक्साइटेड हैं उनके इस सॉन्ग को लेकर कमेंट करके जरूर बताइएगा। Bye bye.